मसालों की दुनिया के बाश्वाय श्रीध्रंबाल गुलाथी जी का हुआ निधन 1927 को सियाल कोट में हुआ था 1933 में इन्होंने पांचवी कक्षा की पढ़ाई बीच में छोड़ दी थी 1937 में महाशे ने पिता की मदद से शीशे का छोटा सा बिजनस शुरू किया उसके बाद साबुन और दूसरे कई बिजनस किये लेकिन उनका मन नहीं लगा बाद में उन्होंने मसालों का कारोबार शुरू किया जो उनका पुष्टेनी कारोबार था MDH का पूरा नाम महाशे नी हट्टी है चोटी सी पूंजी से शुरू किया कारोबार सीयाल कोट के बाजार पंसारिया में धरंपाल के पिता चुन्नी लाल मिर्च मसालों के एक दुकान चलाते थे जुसका नाव महाश्यादी हट्टी था यही महाश्यादी हट्टी आज मसालों की दुनिया में MDH के नाम से एक ब्रैंड बन चुकी है साथ का दश्रक आते आते महाशादी हट्टी करोल बाग के मसालों के एक मशूर दुकान बन चुकी थी महाशे धरमपाल के परिवार ने छोटी सी पूंजी से कारोबार शुरू किया लेकिन कारोबार में बरकत के चलते वो दिल्ली के अलग-लग इलाकों में दुकान दर दुकान खरीत दे चले गए स्रियाल कोट के दिनों से ही मसालों की गुरता और शुद्धता ही गुलाटी परिवार के धंदे की बुनियाद थी यही वज़ा थी कि धरमपाल ने मसाले खुद ही पीसने का फैसला किया उनका मानना था कि यदि हम मसालों को अपने आप से पीसेंगे तो क्वालिटी जादा अच्छी होगी लेकिन यह काम इतना आसान नहीं था वो भी उन दिनों जब बैंक से कर्ज लेने का रिवास नहीं था लेकिन महाशे धरमपाल की यह मुश्किल ही उनकी काम्याभी की वज़ा बन गई गुलाटी परिवार ने 1969 में दिल्ली के किर्थी नगर में मसाले तयार करने के अपनी पहली फैक्टरी लगाई थी 93 साल के लंबे सवर के बाद सियाल कोट की महाशे धिहटी आज दुनिया भर में अंडियेच के रूप से मसालों का ब्रांड बन चुकी है साल 2017 में उन्हें इंडिया में किसी भी FMC ची कंपनी का सबसे जादा वेतन पाने वाला CEO भी खोशित क्या गया था क्या था स्वरगिय धरमपाल गुलाटी जी की सफलता का राज महाशे धरमपाल एक बात कहा करते थे कि जिन्दा दिली इसी का नाम है मूर्दा क्या खांग जीया करते हैं हम जिन्दा रहेंगे आपके प्यार से अच्छा काम करो, मने के बाद भी इंसान जिन्दा हो जाता है यही से महाशी जी की सफलता का सिलसिला शुरू हुआ इनकी सफलता का कोई बड़ा फॉर्मूला नहीं है क्राकों के प्रति इमानदारी ही महाशी जी की सफलता का सबसे बड़ा रास है